हे हलो अबरिवान वेल्कम बैक टू मैं चैनल मैं आज आप लोगे लिए एक बहुत ही अच्छी रेसिपी लेके आई हूँ आज की जो रेसिपी है वो है बिंगॉली स्टाइल फिश करी बिंगॉली कैसे फिश बनाते हैं तो चलिए मैं आप लोगे को फटाफट से दिखाती ह यह है रोहू मचली और इसे हमने बहुत ही अच्छे से धो लिया है हम इसमें हल्दी और नमक मिलाके इसे कुछ देर के लिए इसी तरह से छोड़ लिए और तब तक कर लेंगे अपने मसालों का प्रिप्रेशन मसालों मैंने लिया है यहां पे गोटा जीरा पीला सर्सो अब इन सब का मैं एक पेस्ट बना लूँगी मैंने यहां पे इन सब को मिक्सर में ग्राइन कर लिया है और इसमें हल्दी एट किया है और एट किया है थोड़ा सा लाल मिट्च पाउडर मैंने यहां पे फिश को फ्राइब करने के लिए ओल गरम कर लिया है इस तरह से और एक एक करके मैं सारे फिश को इसमें डल रही हूँ, आप ऑईल को बहुत ही अच्छे से घरम करें, आपका प्रॉपर अच्छे तरह से घरम होना चाहिए मचली को फ्राई करने के लिए, नहीं तो आपका जो फिश है वो इसमें चिपक जाएगा और सारा तूट जाएगा, इस ब्राउन भी हो गया, और मैं इसे इस तरह से निकाल ले रहे हूँ, यह देखे तेल मेरा प्रॉपर गरम था, इसलिए मेरा एक भी फिश नहीं चिपका, इसलिए आपको तेल पूरा अच्छे तरह से घरम करना है, और इसी तरह से मैं अपने सारे मचली को एक एक करके इस त अब मैं इसे निकाल ले रहे हूँ, तो मेरे मचली और आलू दोनों ही फ्राई हो चुका है, यह देखिए, फ्राई करने के बाद जो तेल बचा था, मैंने इसमें पाच फुरं का तड़का लगाया है, और उसके बाद मैंने जो पीसेवे मसाले रखे थे, वो अब मैं इसम अब देख सकते हैं, मैं इसमें सारी मसालो को अड़ कर दे रही हूँ, उसके बाद मैं इसमें अड़ कर रही हूँ, स्वादर नुसार नमक और इससे चलाते रहना है आपको ने, तो यह चिपक जाएगा, उसके बाद मैंने यहाँ पे जो कटे हुए टमाटर रखे थे, वो इसे तरह से इसको फ्राई करते रहेंगे, और इसमें हमने पानी अड़ नहीं किया है, जो मसाले की जो पानी थी मैंने उसी को अड़ किया है, और मैंने यहाँ पे अलो भी अड़ कर दिया है, उसी में इस तरह से, और देखें, अल्मॉस्ट हमारा मसाला फ्राई हो चुका ह अब हम इसमें पानी एड़ कर रहे हैं मैंने यहाँ पे पानी को एड़ कर दिया है और हम अब वेट करते हैं जब तक पानी में उबाल नहीं आता है पानी में उबाल आने के बाद हम इसमें सारी मचलियों को एड़ कर देंगे यह रिखे पानी में उबाल आ गया है कट करके वो भी मैंने इसमें आड़ कर दी और हम इसे आप आलमस्ट पांच मिनट में अब हमारा मशली जो है वो बनके हो जाए कर रेटी खाने के लिए ये रेखिए हमारी मशली बनके हो गई है रेडी कितना अच्छा कलर भी आया है इसमें ये देख सकते हैं आप लो तो कि बिंगॉल का फिश बहुत ही ज्यादा फेमस है तो आलमस्ट हमारे बिंगॉल में इसी तरह से फिश कड़ी बनाई जाती है और आलू तो मस्ट एड होता है तो आप भी आलू जरूर एट करें और एक बार ये रेसिपी जरूर ट्राइब करें और आप लोग को मेरी टकीलिए बाटी किये बाटी किर